दस पंद्रह दिनों से हमने ये चर्चा की कि हमें ये देखना अत्यंत ज़रूरी है कि साधना करने के साथ ही हम आगे बढ़ रहे हैं या नहीं। फिर हमने भिन्न भिन्न साधनाओं का भी जिक्र किया। वो गुण जिससे साधना में मदद मिलती है वो है दीनता तथा अहंकार साधना में बाधा डालता है। अहंकार सारी उम्र की कमाई पल भर में नष्ट कर देता है। गुरु महाराज हमें समझाते हैं कि यदि कहीं भी पल भर के लिए अहंकार आ गया तो बड़ी भारी मेहनत करके भी मार खाना पड़ेगा। जिसको गुरु महाराज पल पल रास्ता दिखाते हैं तथा सहारा देते हैं, केवल वो ही जीव बच सकता है, अन्यथा नहीं। भजन हजम करना भी बहुत कठिन है। कभी-कभी अध्यात्म के मार्ग में यदि सिद्धियां आने लगती हैं तो कहा हुआ वचन सिद्ध हो जाता है, तो मनुष्य उसका ढिंडोरा पिटवा देता है और सारी उम्र की कमाई पल भर में नष्ट हो जाती है। भगवान कहते हैं, मुझे दीनता बहुत पसंद है। जो कुछ भी तुम करते हो सदा भगवान का सहारा लेकर करो। कर्म धर्म की आस न राखो, राखो मेरा सहारा। जो भी कार्य करते हो सदा ये सोच रखो कि गुरु महाराज ही हमारे अंदर बैठकर ये कार्य करा रहे हैं। एक आदमी था, उसने बहुत दान धर्म किया था। धर्मराज के दरबार में जब कहा गया कि इसे मातलोक में डाल दो, तो वो कहने लगा कि मैंने तो बहुत दान धर्म किया है, मैं रोज दो बजे उठकर दान करता था। उसके मन में था कि मैंने ऐसा किया वैसा किया, परंतु ये मन में नहीं था कि जो कुछ भी मुझसे हुआ वो भगवान ने कराया। उसके मन में सदा ये रहा कि जो कुछ उसने किया वो भगवान ने ही कराया है। मैं से भी मैं से ही अहंकार खड़ा हो जाता है और सारा दान धर्म नष्ट हो जाता है।
शुभ कामों का सहारा कभी नहीं रखना चाहिए। ये आदत ही बन जानी चाहिए कि जब भी कोई शुभ कर्म किया तभी ऐसा कह देना चाहिए, अर्पणम अस्तु, राम अर्पणम अस्तु, या कृष्ण अर्पणम अस्तु, या साईं अर्पणम अस्तु, या सतगुरु अर्पणम अस्तु। इतना कहकर अपना भार हल्का कर लेना चाहिए। हे भगवान, ये तूने ही कराया है, तुझे ही इसका फल मिले, मैंने तो ये कार्य किया ही नहीं। जब तुम शुभ कर्मों को भगवान को अर्पित कर देते हो तो बुरा कर्म भी तुम्हें नहीं भोगना पड़ता, क्योंकि भगवान सोचता है कि यदि अच्छे कर्मों का फल ये मुझे देता है तो बुरे कर्मों का फल भी मुझे ही मिलना चाहिए। धर्मराज के दरबार में यदि कहीं कहना पड़े तो कहना चाहिए कि मैंने कुछ नहीं किया, जो कुछ भी किया उसे भगवान ने ही मुझसे कराया। मैं जब जब भी कुछ कर्म किया, मैं जानूं मैं उपकार किया, सब कर्म करावन वाले को मैं भूल गया बिसार दिया। इस भद्दे पापी अहम ने मुझे मार दिया, मुझे मार दिया। मेरेपन को भगा दो। कभी भूल कर भी शुभ कर्मों को अपने ऊपर नहीं लेना चाहिए, सब भगवान के अर्पण करना चाहिए। उसी वक्त भगवान को अर्पण करके हल्के हो जाना चाहिए। सदगुरुनाथ महाराज की जय।